Hey guys, welcome back once again on my channel. मैं हूं आपकी दोस्त किरण और आज फिर से आपके लिए बहुत ही बहुत ही अच्छा आपके लिए face pack लेकर के आई हूं। इस face pack को लगाने से आपके फेस के एक्ने, पिंपल्स, दाग धब्बे जो हैं बहुत ही जल्दी गायब हो जाएंगे और आपके फेस जो है बहुत ज़्यादा खूबसूरत ब्राइटन दिखेगा। दोस्तों बहुत ही इजी है, घर के सामान से आप आराम से अपने फेस को खूबसूरत और सुंदर बना सकते हैं। दो यहाँ पे मैंने आज face pack आपके साथ शेयर किया है, आप इसको वीक में एक या दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपका फेस बहुत ही खूबसूरत होगा। अच्छा लगे आज का वीडियो, इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये face pack DIY। Let's get started. तो फ्रेंड्स आज का जो है पहला डीआईवाई बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हम लेंगे बेसन। तो बेसन हमने यहाँ पे लिया है दो चम्मच के आसपास और उसके बाद हम लेंगे फ्रेश दही। तो दही भी हमने यहाँ पे दो चम्मच ले लेना है। ये सभी चीज़ें आपको घर में इजीली अवेलेबल मिल जाएगा और ये जो डीआईवाई है बहुत ही इजी है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है दोस्तों। और उसके बाद यहाँ पे मैं एक चम्मच यहाँ पे Honey यानी कि शहद ले रही हूँ। और उसके बाद ये मैं ले रही हूँ हल्दी का जो है ड्रॉप्स आता है। वैसे आप घर में हल्दी पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं, जो नॉर्मल आपके खाने की यूज़ में होते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वो भी बहुत ही अच्छा आता है हमारे स्किन के लिए, हमारे फेस के लिए। आपके फेस में एक अलग सी चमक ला देता है। जो भी डीआईवाई मैं बता रही हूँ आप इसको रेगुलरली इस्तेमाल कीजिए। रेगुलर इस्तेमाल करने से ही आपके फेस का जो है ना ओरिजिनल जो चमक होता है वो वापस आएगा। ऐसा नहीं कि एक बार लगाना है और उसके बाद आपको लगे कि बिल्कुल रिजल्ट नहीं आता है, ऐसा ऐसा नहीं है। आपको पहली बार के इस्तेमाल करने से ही आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आएगा। तो बहुत ही अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स करके आपको आपके फेस पे जो है इसको अच्छे से जो है या तो आप अपने हाथों की मदद से भी लगा सकते हैं या फिर इस तरीके का जो ब्रश आता है फ्लैट ब्रश, उसकी मदद से पूरे फेस पे आपको अच्छा से लगाना है, मोटे से लगाना है, बिल्कुल भी पतला पतला लेयर ना लगाएं, अच्छे से लगाएं जैसे Face Mask लगाते हैं। और लगाने के बाद दोस्तों आपको इसको कम से कम 20 से 25 मिनट तक छोड़ देना है, जिससे आपके फेस में काफ़ी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। आपके फेस के जो दाग धब्बे होते हैं, एक्ने पिंपल्स होते हैं, उस पर वो बहुत ही अच्छे से काम करे। और लगाने के बाद 20 से 25 मिनट छोड़ने के बाद इसको आपको अच्छे से वॉश कर लेना है। तो सबसे पहले आपको एक बहुत ही बढ़िया सा लेयर लगा लेना है पूरे फेस में। तो लगाने के बाद दोस्तों 20 से 25 मिनट तक हमने अपने फेस पे इसको रखना है। और रखने के बाद यहाँ पे आपको नॉर्मल पानी से इसको काफ़ी अच्छे से वॉश कर सकते हैं या फिर इस तरीके के कॉटन का जो भी आपके पास हैंकी हो, टॉवल हो, इसकी मदद से भी काफ़ी अच्छे से इसको पोंछ सकते हैं। और उसके बाद बहुत ही अच्छे से आप इसको ठंडे पानी से धो लें। पहले बार के इस्तेमाल से ही आपके फेस में एक अलग सी चमक दिखेगी, आपके फेस बहुत ही स्मूथ लगेगा दोस्तों, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगा। दूसरा डीआईवाई की ओर चलते हैं। दूसरे डीआईवाई में भी हमने सेम बेसन लेना है। बेसन का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा होता है हमारे face pack में, डीआईवाई में, तो वो दो चम्मच लिया है। और उसके बाद दूसरा जो सामग्री लिया है वो हमारा है नीम का पाउडर, वो हमने एक चम्मच लिया है।
और उसके बाद यहाँ पे हम लेंगे रोज़ वाटर। रोज़ वाटर अगर आपके पास नहीं है दोस्तों तो आप इसकी जगह पे नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपका स्किन सेंसिटिव नहीं है तो। और अगर आपका स्किन सेंसिटिव है तो रोज़ वाटर की जगह आप नॉर्मल जो है दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर उसके बाद इसमें जो इसको काफ़ी अच्छे से मिक्स करने के बाद आपके पूरे फेस पे एक अच्छा सा लेयर लगा लेना है, जैसे कि आप फेस पैक लगाते हैं। नीम का एक बहुत ही अच्छा खूबियाँ होता है कि हमारे कील मुहासों को बहुत ही ज़्यादा ये दूर करता है, दाग धब्बे, पिंपल्स, एक्ने वगैरह पे बहुत ही ज़्यादा काम करता है। तो अगर आप इन सभी समस्याओं से दोस्तों पीड़ित हैं और अगर आपके फेस पे ये सभी समस्याएँ हैं तो नीम का पाउडर वाला डीआईवाई ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। आपका फेस का दाग धब्बा, एक्ने, पिंपल्स, कील मुहासे ये सभी जो है बहुत ही जल्दी गायब कर देगा। तो पूरे फेस पे इसको इवनली जो है स्प्रेड कर लीजिए, एक लेयर लगा लीजिए। यहाँ पे ब्रश की जगह हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक जैसा लेयर लगा करके। और फिर 15 से 20 मिनट तक इसको अपने फेस पे अच्छे से सूखने दे, ड्राई होने दे, ताकि नीम अपना असर आपके फेस पे करे। और फिर उसके बाद इसको अच्छे से आपको नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। तो मैं यहाँ पे काफ़ी अच्छे से जो है पूरे फेस पे इसको लगा लेती हूँ। लगाने के बाद 20 से 25 मिनट छोड़ देंगे। तो दोस्तों 15 से 20 मिनट तक हमने इसको अपने फेस पे रखा और उसके बाद आपको इसको अच्छे से वॉश कर लेना है या फिर साफ टॉवल या फिर कॉटन की मदद से काफ़ी अच्छे से इसको पोंछ लेना है। और इसका इस्तेमाल इतना ज़्यादा असरकारक होगा कि आपको रिजल्ट चौंका देगा दोस्तों। एक बार के इस्तेमाल से ही आपके फेस में अगर एक्ने, कील मुहासे, पिंपल्स हैं तो बहुत ही जल्दी गायब होगा। रेगुलर इस्तेमाल से ही आपके फेस में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा दिखेगा, आपका स्किन बहुत ही खूबसूरत दिखेगा, ब्राइट दिखेगा, एक्ने पिंपल से दूर रहेगा दोस्तों और आपका स्किन बहुत ही खूबसूरत दिखेगा, चमकता दमकता रहेगा दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल आज का जो डीआईवाई मैंने आपके साथ शेयर किया है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आप अपने घर पे इसको ज़रूर ट्राई करें। सभी सामान आपको ईजिली घर पे मिल जाते हैं। तो जो भी डीआईवाई आपको अच्छा लगता है, आपके फेस के लिए, स्किन के लिए सूट करता है, आप अपने घर पे इसको रेगुलर इस्तेमाल करें। और आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगे इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नए वीडियो में नए डीआईवाई के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, love you all, see you soon.